क्या आपने कभी सोचा है कि चिपकली की पूँच तूट जाने के बाद भी आखिर माइकल जेक्सन की तरह डांस क्यों करती है दरसल वो इसलिए क्योंकि चिपकली खत्रा मैसूस होते ही सिकारी का ध्यान बटकाने के लिए अपनी पूँच को तुरंत बोडी से अलग कर देती और जेसे चिपकली की पूँच बोडी से अलग होती है ठीक उसी वक्त सिग्नल तूट जाने के बाद भी आदा सिग्नल पूँच में ट्रेवल होता रहता है और इसी वज़े से चिपकली की पूँच नाचती रहती है